सबसे पहला काम आपने ये करना है, आपने Dev C++ को कंप्यूटर में ओपन कर लेना है अपने सामने। जब आप उसको ओपन कर लेंगे तो आप क्या करेंगे, आप कीबोर्ड से शॉर्टकट की प्रेस करेंगे जिसका नाम होगा कंट्रोल प्लस एन, या आप फाइल के बटन पे जाएंगे और न्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको नजर आ रहा है कि सोर्स फाइल, आपने इस सोर्स फाइल को ओपन कर लेना है। अब देखिए मेरे सामने टेक्स्ट एडिटर ओपन हो गया। यहाँ पे याद रखिएगा बेटा, आप कोई भी प्रोग्राम लिखेंगे जो सी लैंग्वेज में भी आपको करवाऊंगा, आपने ये चार चीजें लाजमी लिखनी है। Hash include studio dot H, ये हेडर फाइल है, और दूसरी हेडर फाइल है hash include conio dot H, conio dot H भी कह सकते हैं, कॉन आयो डॉट एच। तीसरी चीज आपने क्या करनी है, इसके अंदर मेन फंक्शन लिख लेना है। मेन फंक्शन में आप ओपनिंग ब्रैकेट और क्लोजिंग ब्रैकेट डाल देंगे और इसकी लास्ट लाइन में आप लोग लिख देंगे गेट सी एच के बाद semi colon return zero semi colon. ये लाइनें बेटा आपने हर प्रोग्राम का हिस्सा बनानी है। याद रखिएगा ये आपका जनरल सिंटैक्स है जब भी आप प्रोग्राम सिंपल Programming कर रहे होंगे, जो कि हम आज के लेक्चर में भी करेंगे। तो आप कोई भी प्रोग्राम करेंगे आपने ये लाइनें लाजमी लिखनी है। अब आप देखेंगे जो एक्चुअल प्रोग्राम की स्टेटमेंट्स होंगी मैं उनको कहाँ पे लिखूंगा। मैं अपने प्रोग्राम की स्टेटमेंट्स को मेन फंक्शन के अंदर लिखूंगा। जैसे ही मेरा कंपाइलर अपना काम स्टार्ट करेगा, कंपाइल होना शुरू करेगा, तो उसका कंट्रोल डायरेक्टली मेन फंक्शन पे ही आता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं मेन फंक्शन पे जाके अपनी Programming की लाइंस लिखना शुरू करूंगा, जो कि मेरी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन होगी। तो सबसे पहले बेटा मैं आपको प्रॉब्लम बता दूं कि आज के लेक्चर में हम पांच नंबर्स को ऐड करेंगे, उनका सम निकालेंगे, उनकी एवरेज फाइंड आउट करेंगे। तो याद रखिएगा जब आप आज के लेक्चर को तवज्जो से सुनेंगे तो आपको समझ में आएगी ये बात कि हम कैसे Programming करेंगे। सबसे पहले आपने इस बात को समझ लेना है कि मेरे पास चार चीजें हैं, input, output, process and decision. So मैंने यूजर से इनपुट लेना है, जिस डेटा को मैंने प्रोसेस करना है, तो मैं उसके लिए क्या करूंगा, I am going to declare variables जो कि मेरे डेटा को होल्ड करेंगे। मैंने अगर पांच नंबर्स को ऐड करना है तो मैं उसके लिए पांच वेरिएबल्स डिक्लेयर कर रहा हूँ। तवज्जो से देखिएगा, इंट, इंट डेटा टाइप रखिए ताकि मेरे सारे नंबर जो है वो इंटीजर हों, A B C D and E. ये मैंने पांच वेरिएबल डिक्लेयर कर दिए हैं जिनके अंदर मैं पांच नंबर्स को टेम्परेरीली स्टोर करूंगा। ये आपने रैम के अंदर पांच मेमोरी लोकेशंस ऑक्यूपाई की हैं राइट नाउ। अगला काम क्या करेंगे बेटा, आप एक और वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे जिसमें आप उनका सम स्टोर करेंगे, ठीक है। जो उनका रिजल्ट आएगा, रिजल्ट को आप टेम्परेरीली मेमोरी के अंदर आपने एक लोकेशन डिक्लेयर की जिसको आपने नाम दिया एस यू एम। और एक और आपको चाहिए होगा फ्लोट ए वी जी।
एवरेज एवरेज के लिए मैंने एक वेरिएबल बना दिया। एक मेमोरी लोकेशन मैंने रैम के अंदर ऑक्यूपाई की है, जो कि क्या काम करेगी, जो कि मेरे डेटा को टेम्परेरीली होल्ड करेगी। अब मैंने क्या करना है, ये तो मैंने मेमोरी लोकेशन डिक्लेयर कर दी अपने डेटा को रखने के लिए। अब मुझे पांच नंबर्स चाहिए जिनके ऊपर मैं अपने डेटा को प्रोसेस करूंगा। तो मैं वो पांच नंबर खुद से देने के बजाय यूज़र से दे देता हूँ। तो बेटा याद रखिएगा, आपने यूज़र से लेने के लिए एक फंक्शन यूज़ करना है जिसका नाम है प्रिंट एफ। ये आपने प्रिंट एफ का फंक्शन यूज़ करना है। अब प्रिंट एफ के फंक्शन में आपके पास दो चीज़ें होती हैं। एक आप लिखते हैं, ये मैं आपको बताने के लिए जस्ट लिख रहा हूँ, कंट्रोल स्ट्रिंग्स, और सेकंड आर्ग्यूमेंट आपको होता है लिस्ट ऑफ आर्ग्यूमेंट्स। ठीक है, तो जब आप इसको समझ लेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि प्रिंट एफ के फंक्शन में आपने क्या मैसेज डिस्प्ले करवाना है। कंट्रोल स्ट्रिंग्स का मतलब होता है बेटा कि जो स्ट्रिंग आपने स्क्रीन के ऊपर प्रोग्राम को रन करते वक्त चलानी है, उसका फॉर्मेट, उसकी लुक, उसके अंदर अगर कोई एस्केप सीक्वेंस इन्वॉल्व है तो आप वो यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे कंट्रोल स्ट्रिंग्स में। और लिस्ट ऑफ आर्ग्यूमेंट में आप उसको बताते जाएंगे कि यहाँ पे कौन कौन से आर्ग्यूमेंट आप इस मैसेज को पास कर रहे हैं जो आप डिस्प्ले करवा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। सो याद रखिएगा, प्रिंट एफ का फंक्शन किस काम के लिए यूज होता है? प्रिंट एफ का फंक्शन यूज होता है आउटपुट को स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवाने के लिए। तो मैं यहाँ पे क्या आउटपुट स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करवाऊंगा? मैं करवाऊंगा डबल कोट्स के अंदर enter five numbers which you want to add and find, you want to add. ठीक है, आपने यहाँ पे वो पांच नंबर्स लिखने हैं जिनका आप सम या एवरेज फाइंड करना चाहते हैं। तो मैंने ये मैसेज जनरेट किया, आप डबल कोट्स में जो भी चीज लिखेंगे वो एज इट इज आपकी आउटपुट आ जाएगी, स्क्रीन के ऊपर प्रिंट हो जाएगी जब आप इस प्रोग्राम को रन करेंगे। अब आपने दूसरी स्टेटमेंट यूज करनी है स्कैन एफ। तो बेटा स्कैन एफ का फंक्शन यूज होता है यूजर से इनपुट लेने के लिए। स्कैन एफ का फंक्शन किस लिए यूज होता है? यूजर से इनपुट लेने के लिए। अगर ये आप मेरी बैकएंड पे व्हाइट बोर्ड को देखें तो आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर मैंने आपको लिख के बताया स्कैन एफ में जो आपने चीजें लिखनी होती है वो format specifier and list of variable. Format specifier का मतलब होता है जो यूजर डेटा एंटर करेगा वो किस फॉर्मेट में होगा, इंटीजर में होगा, फ्लोटिंग में होगा, करेक्टर्स में होगा या डबल में होगा। तो उसके लिए आपने डिफरेंट फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज करने होते हैं।
तो मैंने फाइव नंबर चूँकि इंटीजर डिक्लेयर किए, यहाँ पे आप देख लें, ये जो फ़र्स्ट लाइन थी इंट डिक्लेयर किया इंट का मतलब होता है उनकी डेटा टाइप इंटीजर होगी। इंटीजर डेटा टाइप का मतलब होगा कि वो नंबर ज़ीरो टू नाइन तक कोई भी उनको इंक्लूड करके होंगे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे सबसे पहले फॉर्मेट स्पेसिफायर लिख देता हूँ। मेरा फॉर्मेट स्पेसिफायर होगा जी कौन सा? परसेंट डी फिर आप स्पेस देंगे, फिर आप पाँच नंबर्स के लिए कर रहे हैं तो इसी तरह आप पाँचों नंबर्स के लिए फॉर्मेट स्पेसिफाई करते जाएँगे। ये देखिए मैंने पाँच दफ़ा स्पेस दे के percent D percent D percent D D लिखा है। इसका मतलब ये है कि मैंने पाँचों नंबर्स का फॉर्मेट डिक्लेयर कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं एम परसेंट के साइन के साथ मेमोरी लोकेशंस लिखता जाऊँगा जहाँ पे मैंने अपने डेटा को टेम्परेरीली सेव करना है। M percent A M percent B comma M percent C comma M percent D comma M percent E comma M percent अच्छा एम परसेंट ई तक पाँच नंबर्स हो जाते हैं। तो यहाँ पे आके मेरा फ़ंक्शन ख़त्म हो जाता है। ये मुझे बताता है कि मैं आपके जो पाँच नंबर आप यूज़र स्क्रीन के ऊपर एंटर करेगा, मैं उनको सेव कर लूँगा इन पाँच मेमोरी लोकेशंस पे, इन पाँच वेरिएबल्स के अंदर जिनके नाम है A B C D and E अब जब आपने यूज़र से इनपुट ले ली तो अगला काम क्या करना होता है बेटा? अगला काम करना होता है उस नंबर्स को प्रोसेस करना। तो प्रोसेस के लिए मुझे क्या फाइंड करना है? सम एंड एवरेज। तो सम कैसे फाइंड होगी? A plus B plus C plus D plus E plus okay E तक। ई तक आपके पाँच नंबर्स हो जाते हैं। सो, ये क्या हो जाएगा इसमें? अब ये पाँचों नंबर जो आपकी इन मेमोरी लोकेशन पे पड़े हुए हैं उन सबको ऐड करेगा और रिज़ल्ट को सेव कर देगा सम नाम के वेरिएबल में। यानी जो अब इनका रिजल्टेंट होगा वो सम वेरिएबल में पड़ा होगा। सम जो कि रैम के अंदर एक मेमोरी लोकेशन है वहाँ पे आपका रिज़ल्ट पड़ा होगा। दूसरा काम आपने क्या करना था, एवरेज फाइंड करनी, तो आप क्या करते हैं, average is equal to sum divided by 5.0। बेटा इसका मतलब ये है कि आप यहाँ पे एवरेज फाइंड कर रहे हैं। एवरेज का फार्मूला यही होता है कि आप सम को डिवाइड करते हैं टोटल नंबर्स पे। अच्छा जी, मैं आपके लिए इस प्रोग्राम में एक चीज और ऐड करता हूँ। मैं कहता हूँ आपने उन पाँचों नंबर्स का प्रोडक्ट भी फाइंड करना है, सम, एवरेज और प्रोडक्ट। तो जब आपने प्रोडक्ट फाइंड करना है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे जो कि प्रोडक्ट को हैंडल करेगा स्टार्ट में। तो मैंने ये बाद में इसलिए ऐड किया ताकि आपको इसकी लॉजिक समझ आनी शुरू हो जाए कि ये काम एक्चुअल में किस तरह हो रहा होता है। जब आप यहाँ पे प्रोडक्ट का वेरिएबल डिक्लेयर कर देते हैं तो आपने मेमोरी के अंदर, रैम के अंदर एक लोकेशन ऑक्यूपाई की जिसको प्रॉड का नाम दे दिया, जो कि डेटा को, आपके डेटा को होल्ड करेगी। तो प्रॉड भी मैं यहाँ पे फाइंड कर देता हूँ। Prod is equal to product कैसे फाइंड होता है बेटा, A asterisk उन सब नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो उनका प्रोडक्ट भी आ जाएगा। सो ये आपका प्रोडक्ट फाइंड करने का तरीका है। ये आपने उनका सम फाइंड किया, ये आपका प्रोसेस हुआ है सारा, sum, average and product find किया आपने। ये आपने यूजर से इनपुट ली, ये प्रोसेस किया। अब आखिरी काम क्या है इसमें, चूंकि कोई डिसीजन नहीं है, आपने सिंपली रिजल्ट को आउटपुट करवाना है, तो आप लास्ट लाइन में क्या करेंगे, रिजल्ट को आउटपुट करवा लेंगे। आउटपुट के लिए आपके पास फंक्शन यूज होता है जिसका नाम होता है प्रिंट एफ। अब प्रिंट एफ के अंदर मैंने आपको पहले बताया कि आपने कंट्रोल स्ट्रिंग्स लिखनी होती हैं। अब कंट्रोल स्ट्रिंग्स को लिखने का फार्मूला क्या होता है, आप डबल कोट्स के अंदर लिखेंगे, जो मैसेज आप जिस तरह आपने डिस्प्ले करवाना है आप उस तरह लिखते जाएंगे। Sum is equal to percent T comma average is equal to percent F आएगा, क्योंकि मैंने एफ एवरेज को डिक्लेयर किया था फ्लोटिंग नंबर, तो मैं उसके लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज कर रहा हूँ परसेंट एफ, जो कि लास्ट में रहे वो है प्रोडक्ट। सो मैं लिख देता हूँ product is equal to percent D, क्योंकि इसका भी डाटा टाइप मैंने इंटीजर रखी हुई थी, तो इसलिए मैंने ये कंट्रोल स्ट्रिंग्स पूरी लिख ली। बेटा ये जो डबल कोट्स के अंदर आपने पहला आर्गुमेंट लिखा है, पहली कंट्रोल स्ट्रिंग लिखी है, इसका मतलब ये होगा कि आपने आउटपुट की लुक को कंट्रोल किया है, इस तरह आउटपुट आएगी। अब यहाँ पे आप डालेंगे कॉमा, ये आपकी पूरी होगी कंट्रोल स्ट्रिंग पहले कॉमे तक। अब आप क्या करेंगे, आप उसको रिस्पेक्टिव आर्गुमेंट्स देते जाएंगे। जिस तरह के पहले नंबर में कौन सी वैल्यू आनी चाहिए आप लिखेंगे एस यू एम, सेकंड में क्या आना चाहिए ए वी जी, आप लिखेंगे एवरेज, और थर्ड में क्या होना चाहिए P R O D product. So मैंने उन्हीं नाम को एज इट इज लिख दिया, सम, एवरेज और प्रोडक्ट, क्योंकि मेरा सम का रिजल्ट सम में पड़ा हुआ है, एवरेज का रिजल्ट इस ए वी जी वेरिएबल में पड़ा हुआ है, जबकि प्रोडक्ट का रिजल्ट इस प्रॉड वेरिएबल में पड़ा हुआ है। तो मैंने उन वेरिएबल्स को रिस्पेक्टिवली यहाँ पे लिख दिया है। अब मैंने क्या करना है, ये मेरा प्रोग्राम यहाँ पे खत्म हो गया। दोबारा सुन लीजिएगा, ये आपने वेरिएबल्स डिक्लेयर किए, ये print F, scan F, print F function use होता है यूजर से आउटपुट, यूजर को आउटपुट शो करने के लिए, यूजर को मैसेज देने के लिए, जबकि स्कैन एफ का फंक्शन यूज होता है यूजर ने जो इनपुट कीबोर्ड से कंप्यूटर की स्क्रीन पे एंटर की होती है उसको वो क्या करता है, रिस्पेक्टिव वेरिएबल्स में स्टोर कर लेता है। अब आप देखिएगा, ये मैंने इनपुट ली, ये प्रोसेस किया और ये मैंने अपने प्रोग्राम की आउटपुट स्क्रीन के ऊपर शो की। अब मैंने क्या करना है, ये स्टेप्स, ये मैंने अपना कोड लिख लिया, अब मैं इसको कंपाइल करूंगा। तो कंपाइल करने के लिए बेटा मैं इस बटन पे जाके क्लिक करूंगा। ये देखें, आप जब इसके ऊपर माउस को लेके जाएंगे तो वो मैसेज शो करेगा कंपाइल, या आप एफ नाइन की प्रेस करें या इस बटन को प्रेस कर दें। अब जब मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल करूंगा तो वो सबसे पहले मुझे कहेगा आप इस प्रोग्राम को सेव करें। मैं इसको सेव करने की कोशिश करता हूँ जी, सम ऑफ फाइव numbers and average. अब अगर मेरे प्रोग्राम में कोई एरर होगा तो वो मुझे स्क्रीन के ऊपर शो कर देगा। क्योंकि मेरे प्रोग्राम में कोई एरर नहीं था, उसने मुझे शो किया एरर ज़ीरो, वार्निंग्स ज़ीरो। जब आप इसको कंपाइल करेंगे, कंपाइल करने के बाद आपने इस प्रोग्राम को रन करना है। अब मैं इस प्रोग्राम को रन करने के लिए क्या करूंगा, F10 के ऊपर क्लिक करूंगा। जब मैंने F10 के ऊपर क्लिक किया तो मेरे पास ये ब्लैक स्क्रीन सामने, ये ब्लैक स्क्रीन जो आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है, ये आपको मैसेज डिस्प्ले करी जो आपने पहले enter five numbers which you want to add लिखा था। अब आपने क्या करना है, आपने इसके अंदर पांच नंबर्स लिखने हैं। ये बेटा आपका सॉफ्टवेयर बन के आ गया, जिसको आप प्रोग्राम भी कह सकते हैं। ये देखें डॉट एक्जी फाइल है। आप जस्ट उस एक्जी फाइल को यूज करते हुए क्या कर सकते हैं, आप पांच नंबर्स का सम एवरेज प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं पांच नंबर्स एंटर करता हूँ, लेट से थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। तो मैंने जब सारों नंबर एंटर कर दिया, मैंने एंटर की प्रेस किया तो उसने क्या किया, मुझे सब नंबर्स का सम दे दिया, एवरेज स्क्रीन के ऊपर शो कर दी और प्रोडक्ट शो कर दिया। ये मेरे प्रोग्राम का रिजल्ट आ गया जो कि उसने खुद फाइंड किया। तो अगर आप इसको देखें तो इसमें आपको समझ आ रहा है कि जो आपने प्रिंट एफ में स्टेटमेंट लिखी थी वो एज इट इज डिस्प्ले होती है, जबकि स्कैन एफ ने ये तीन चार पाँच छः सात को इनपुट करके A B C D E variables को रिस्पेक्टिवली असाइन किया है और आखिर में आपका रिजल्ट आ गया। तो वो बैक एंड की लॉजिक थी। ये आपका सामने जो प्रोडक्ट, जो आपको प्रोग्राम नजर आ रहा है वो ये होता है। तो जो मैंने आपको टेक्स्ट एडिटर पे कोड दिखाया है, जो मैं दोबारा दिखा देता हूँ, वो आपकी एक्चुअल Programming होती है और जो एंड रिजल्ट आपको मिल जाता है उसको आप प्रोग्राम कहते हैं, जो कि आपके फंक्शंस को परफॉर्म कर रहा होता है। अब ये आपका प्रोग्राम है sum of five numbers and average dot exe. ये आपकी एक्जी फाइल है जो कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रही है।